ठीक ठाक है, सब इंतजार कर रहे हैं। एशिया थोड़ा ठंडा पड़ा हुआ है, अपन मस्त फ्लैट खुलेंगे। ऐसे में पहले तो कल का ट्रेड सेटअप, अब समीकरण बैठ कैसे रहे हैं पहले वो समझ लिया जाए। भाई कल ठीक है ऑफ डे साइज, लेकिन उसके बाद लार्जली बहुत बहुत ही सीमित दायरे में दिन भर काम काज हुआ है। चौबीस आठ सौ के ऊपर का पर क्लोज मिल गया हमको, और आज थोड़ा सा इंचअप ही कर रहे होंगे, ऐसा समीकरण बैठ रहे हैं। ऐसे में आपको सेटअप कैसा लग रहा है?
देखिए तो आशीष, सेटअप थोड़ा सा ओवरबॉट हो गया आज।
हाँ ओके,
तो इसके लिए मेरा ये मानना है कि आज <clears throat> थोड़ा सा फर्स्ट हाफ में आप वेट एंड वॉच करें। आज एक तरीका क्या हो सकता है ट्रेड करने का कि आप अगले हफ्ते के nifty के कॉल ऑप्शंस, फॉर एग्जांपल अगर मेरा व्यू ये है कि nifty में आप अगले हफ्ते ऑल टाइम हाई देखेंगे जो कि करीब करीब पच्चीस हज़ार अस्सी पर है, तो एक चौबीस आठ सौ की या चौबीस आठ सौ पचास की कॉल अगले दो तीन घंटे में आप स्लोली स्लोली एक्यूमुलेट करें, क्योंकि करेक्शन अगर मतलब फर्स्ट हाफ में अगर मार्केट फ्लैट भी खुला तो कॉल प्राइसेस गिरेंगे, और अगर थोड़ा सा और गिरा तो और कॉल प्राइसेस गिरेंगे। तो ये एक लॉजिकल ट्रेड हो सकती है अगले हफ्ते के लिए। लेकिन वो अगर आपको स्क्रीन बेस्ड ट्रेड करनी है तो उसके मैं आपको लेवल्स बताता हूँ। पहले तो चौबीस छः सौ पचास से चौबीस सात सौ पचास ऑप्शंस के हिसाब से आ, ये पहला सपोर्ट जोन है। मुझे लग रहा है कि एक अच्छा बाय जोन है, अगर ये किसी भी कारण किसी भी कारण से मिल गया तो चौबीस छः सौ पचास से चौबीस सात सौ, सॉरी आपने सेटअप पूछा था, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था एक्चुअली। आज सेटअप की बात करते हैं। एफ I S और डी I S के आंकड़े आते हैं। डी I S ने बाय किया करीब करीब तीन हज़ार करोड़ और एफ I S ने बाय किया तेरह सौ करोड़। जो मैं ओवरबॉट की बात कर रहा था वो ओवरबॉट का नेचर कुछ हद तक यहाँ पर भी है।
हाँ,
हालांकि कल काफ़ी ब्लॉक्स हुए थे तो उसमें भी एक थोड़ा सा पार्टिसिपेशन हो सकता है, लेकिन एफ I S ने इंडेक्स फ्यूचर्स में भी बाय किया, एफ I S ने कैश में भी बाय किया।
बहुत सारे।
नॉर्मली जब एफ I S की कैश और इंडेक्स फ्यूचर्स दोनों में बाइंग होती है, मार्केट अगले दिन थोड़ा सा अटकता है। तो यही शायद आपको गिफ्ट nifty बता रहा है कि थोड़े अटकने के साइंस आ रहे हैं यहाँ पर। हालांकि स्टॉक फ्यूचर्स में सेलिंग हुई है। विद इन nifty फ्यूचर <coughs> थोड़ा सा इंटरेस्टिंग मामला है। आ, ये आंकड़े मुझे थोड़े से गलत लग रहे हैं एक्चुअली, इनको ना छोड़ देते हैं। आ, ये इंडेक्स फ्यूचर्स का जो ट्रेंड है ये आएगा आपकी स्क्रीन पर। छह सौ सात करोड़ के करीब की इंडेक्स फ्यूचर्स की बाइंग है, इस पे आते हैं। आ, वो nifty और bank nifty वाला आंकड़ा गलत है। छह सौ सात करोड़ की इंडेक्स फ्यूचर्स में बाइंग हुई है, और अगर आप लॉन्ग शॉर्ट देखेंगे तो करीब करीब दो हज़ार एक सौ के करीब लॉन्ग ऐड हुए हैं और करीब करीब चार हज़ार नौ सौ शॉर्ट्स यहाँ पर कट हुए हैं। और अगर आप लॉन्ग शॉर्ट का ट्रेंड देखेंगे तो अब हम fifty two point three percent long पर आ गए हैं। तो बहुत ज़्यादा नेट लॉन्ग नहीं है, लेकिन मार्केट में फिर भी है तो हम नेट लॉन्ग ही। तो ये इस समय एक और रीज़न कि हम थोड़े से ओवरबॉट हो गए हैं। इंडेक्स ऑप्शंस के जहाँ तक आंकड़े की बात है वो सारे के सारे अक्रॉस द बोर्ड सेम है। ऑलमोस्ट नहीं ये भी आंकड़ा थोड़ा सा गलत है, इसको भी हटा दीजिए। आप इंडिया विक्स पर आ जाइए और पुट कॉल रेशियो पर आ जाइए। इस समय आपकी स्क्रीन पर आएंगे इंडिया विक्स और put call ratio. India VIX करीब करीब 2.44% गिरा, करीब 13 पर आया, और Nifty का पुट कॉल रेशियो करीब करीब 1.40 पर वर्सेस 1.20। तो ये वाला जो आंकड़ा है ना, ये मुझे थोड़ा सा ओवरबॉट लग रहा है। नॉर्मली जब भी आप 1.4, 1.5 पुट कॉल रेशियो पर आते हैं तो वो उस लेवल पर थोड़ी सी बाइंग नहीं होती है। uh, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बैन की जहाँ तक बात है, बैन में जो नए स्टॉक्स आए हैं, चंबल फर्टिलाइजर्स, आई एक्स और आरबीएल बैंक, तीन स्टॉक्स ऐड हुए हैं और एक स्टॉक बैन से बाहर हुआ है, बलरामपुर चीनी। और जो ऑलरेडी बैन में लिस्ट है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। आ, ये कुछ और स्टॉक्स आएंगे आएंगे जो आ, जो बैन से बेसिकली जो ऑलरेडी बैन में बने हुए हैं। तो सेटअप थोड़ा सा ओवरबॉट है और ये इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि फर्स्ट हाफ में शायद थोड़ी सी मार्केट के लिए दिक्कत आ सकती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। चौदह शेयर अब एफ एन ओ बैन में है। एक समय पर खैर मामला उन्नीस तक पहुंच गया था, लेकिन अब इस समय करीब करीब चौदह शेयर्स हैं।
सेटअप थोड़ा सा ओवरबॉट, ब्यूटीफुली एक्सप्लेन्ड क्यों वो दिख रहा है, और ऊपर से ग्लोब भी एटलीस्ट सपोर्टिव नहीं। ऐसे में फिर Nifty का अप्रोच क्या रखा जाए। वैसे Nifty आपकी स्क्रीन पर है, तो कल जितनी बात हुई थी एकदम टकाटक। अपन पोजिशनल लॉन्ग्स पे चौबीस छह सौ का ऐसा लेके चल रहे हैं। अपन ने पोजिशनल लॉन्ग्स में बहुत बढ़िया इस मोमेंटम को, पिछले छह सात दिन की तेजी को भुना रखा है और हम अभी भी ट्रेड में हैं। बीटीएसटी जिन्होंने कहने पे करा था, उनका जो प्रॉफिट बुकिंग का जोन था कल का, वो दिन के जैसे ही खुला अपना वो जोन आया, आपने बुकआउट कर लिया होगा, तो बढ़िया बीटीएसटी ट्रेड मिला होगा आपको। 24,845 से 24,900 की बात हुई थी कल। कल उसी जोन के आसपास खुला था, वहां आपको बेहतरीन मौके मिले थे। तो बीटीएसटी वालों ने भी कल जम के कमाई करी होगी। और अपना नया जोन खरीदारी करने का था, वो कल बाजार में आया ही नहीं। तो सारे समीकरण सही बैठे, चाहे पोजिशनल हो, चाहे बीटीएसटी हो और फ्रेश एंट्री के लिए हो। अब अब आप हिंट सटल सी दे रहे हो, आज दिन के दौरान थकावट के इंडिकेशंस आ सकते हैं स्क्रीन पे। ऐसे में टेक्सचर क्या क्लियरली बाय ऑन डिप्स का है, मेरे लिए फिर कंफर्ट जोन फ्रेश एंट्री वालों के लिए क्या बनेगा?
टेक्सचर बाय ऑन डिप्स का है और चौबीस छः सौ पचास से चौबीस सात सौ पचास पहला सपोर्ट जोन है ऑप्शंस के हिसाब से जो हमने डिस्कस किया था। आ, ये तो खैर बहुत अच्छी बाइंग एंट्री होगी, मुझे लगता नहीं ये मिलेगा। वैसे अगर मिल जाए तो एक बाइंग जोन होगा। और बड़ा सपोर्ट है आशीष चौबीस पाँच सौ बत्तीस से चौबीस छः सौ सत्रह, ten day exponential moving average और ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज, अगर <clears throat> इसके आसपास मिल जाए तो खैर बहुत ही शानदार रहेगा आपके लिए। अगर आप लॉन्ग ट्रेड में हैं तो बने रहें और एक अपना स्टॉप लॉस जो है उसको अब आप रिवाइज़ कर लें और अपना स्टॉप लॉस जो आपका अब रिवाइज हो जाएगा वो होगा चौबीस हज़ार छः सौ पचास का। आज थोड़ी सी दिक्कत लग रही है मुझे यहाँ पर मामले में। चौबीस छः सौ पचास है आपका स्टॉप लॉस, चौबीस तीन सौ नब्बे नहीं है।
चौबीस छः सौ पचास का एक स्टॉप लॉस रहेगा आपके लिए। कल ये हमारा लेवल चौबीस छः सौ का था, अब हमने इसको थोड़ा सा और बढ़ा दिया, चौबीस छः सौ पचास पर लेकर आ गए हैं इसको, ठीक है। तो ये हो गया आपका लॉन्ग्स के लिए एक एग्जिस्टिंग लॉन्ग्स के लिए एक स्टॉप लॉस। बाइंग जोन कहाँ पर है? बाइंग जोन होगा आपका चौबीस सात सौ पचास से चौबीस आठ सौ पचास, चौबीस आठ सौ का, और एड जोन होगा आपका चौबीस सात सौ से चौबीस सात सौ पचास का। आ, अगर आप फ्रेश पोजीशन ले रहे हैं तो आप एक स्टॉप लॉस रखेंगे यहाँ पर चौबीस हज़ार छः सौ का। एग्जिस्टिंग के लिए चौबीस छः सौ पचास और करंट फ्रेश के लिए चौबीस छः सौ इसलिए क्योंकि एग्जिस्टिंग लॉन्ग्स काफ़ी अच्छा मुनाफा कैरी कर रहे हैं, तो वो थोड़ा सा और मतलब एक प्रॉफिट बुक कर लेने दिक्कत नहीं है। फ्रेश लॉन्ग पोजीशन में थोड़ा थोड़ा सा डीप इसलिए रख रहे हैं स्टॉप लॉस क्योंकि बाई चांस अगर ग्लोबल मार्केट की वजह से थोड़ा सा और मार्केट में नॉक आ गया तो कहीं ये ना हो कि आप ट्रेड से बाहर हो जाएं। इसके लिए रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगी? चौबीस हज़ार आठ सौ पचास से चौबीस नौ सौ पहले चार्ट बेस्ड रेजिस्टेंस है ये, और उसके बाद बड़ी रेजिस्टेंस मिलेगी आपको पच्चीस हज़ार से पच्चीस हज़ार एक सौ पचास पर, पच्चीस हज़ार एक सौ पर करीब करीब ये आपका ऑल टाइम हाई है। अच्छा, एक और चीज़ बता दूं मैं आपको, आज की क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और इसके लिए आज क्लोजिंग में मैं एक कोशिश करूंगा कि, वैसे मैं ट्रैवल कर रहा हूं लेकिन क्लोजिंग में जुड़ने की कोशिश करूंगा मैं, मतलब दो बजे तो होऊंगा मैं, लेकिन तीन बजे के टाइम पे कोशिश करूंगा जुड़ने की और आपको क्लोजिंग की एक स्ट्रैटेजी बताऊं, क्योंकि आज की जो क्लोजिंग वो इसलिए इंपॉर्टेंट है, मंडे को आपको सौ से डेढ़ सौ पॉइंट मिनिमम गैप अप या गैप डाउन मिल सकता है, तो उसके लिए आपको कैसे अपने आप को प्रिपेयर करना है। मैं तो ये चाहूँगा कि गैप अप हो, लेकिन मार्केट में कुछ भी हो सकता है, इसके लिए तो आज की क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अपनी स्ट्रैटेजी उस हिसाब से बनाइएगा।
वो एयरपोर्ट में आपको इतनी शांत जगह कहाँ से मिल गई थी? बैकग्राउंड नॉइज बड़ी कट सी थी, क्लियर था एकदम सब कुछ।
<laughs> वो खैर मैं लकी रहा, हाँ। वो एक्चुअली लाउंज था वहाँ पर, वो बिजनेस क्लास का लाउंज था, वहाँ पर ये जो एक जगह है वहाँ पीछे बैकग्राउंड भी अच्छा आता है, और वो वो एक्चुअली थोड़ी सी चेयर्स जो है ना वो थोड़ी हाई चेयर्स हैं, उस पर कम ही लोग बैठते हैं, ज़्यादातर लोग सोफ़ा पे बैठना प्रेफर करते हैं, तो इसके लिए वो मुझे वहाँ पे मिल गई थी।
हाँ हाँ, चलिए, आज भी क्लोजिंग के दौरान एयरपोर्ट से फिर जोड़ लिया जाएगा और समझ लेंगे क्लोजिंग की रणनीति क्या है। Nifty Bank लेकर आइए स्क्रीन पे। हालांकि इस पॉकेट, ये हमारी गो टू पॉकेट नहीं थी, पर कल मेंशन हुआ था कि ज्यादा जोखिम लेने वाले ट्रेडर्स लॉन्ग इनिशिएट कर सकते हैं, और कल अपफ्रंट बातचीत भी हुई ICICI bank, HDFC bank, ICICI bank तो खास तौर पे क्या कंट्रीब्यूशन था उसका कल इस मूव में, कल Nifty Bank के हरकत में आया। Nifty Bank पे अब स्ट्रैटेजी क्या?
<coughs> देखिए, Nifty Bank में स्ट्रैटेजी क्या है कि Nifty Bank इस समय एक ऐसे जोन में है जो ये यहाँ से आपको पंद्रह सौ से दो हज़ार पॉइंट का क्विक मूव देने के लिए तैयार है। अब बस कुछ क्रूशियल लेवल्स हैं, उनको या तो क्रॉस कर ले या उनको ब्रेक कर दे। सपोर्ट कहाँ पर है? पचास सात सौ अट्ठाईस से पचास नौ सौ चालीस। जैसा मैंने कहा कि हम टेन और twenty day exponential moving average के ऊपर बंद हुए, तो उस सेंस में ये इमीडिएट सपोर्ट है आपका। और बड़ा सपोर्ट कहाँ पर है आपका? पचास तीन सौ से पचास चार सौ, इस वीक का लो। इस वीक के जो तीन दिन लगातार bank Nifty का लो करीब करीब पचास तीन सौ था, एक दिन पचास दो सौ पचासी, एक दिन पचास तीन सौ तैंतीस और एक दिन पचास तीन सौ साठ के करीब। तो पचास दो सौ से पचास तीन सौ के बीच का एक बड़ा सपोर्ट है। एक बेसिक प्रीमाइज मेरा ये है कि bank nifty ने एक बॉटम बनाया है और bank nifty का बॉटम अगर ये पचास दो सौ से तीन सौ टिक जाए तो होल्ड करेगा, आ, और अगर इक्यावन दो सौ आपने निकाल दिया तो bank nifty में बड़ी रैली आएगी, फिर, फिर एक बॉटम की कंफर्मेशन मिलेगी। तो 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर हम बहुत टाइम बाद निकले हैं, क्लोज हुए हैं, अगर एक दिन और उसके ऊपर का क्लोज मिल जाए तो वो स्क्रीन आपको कंफर्म करेगा। लेकिन मैं फिर भी कहूँगा bank nifty में अभी भी आप इंट्राडे रहें और अभी भी bank nifty में ट्रेड स्क्रीन बेस्ड लें, अपना प्री मेडिटेटेड ट्रेड ना लें। अगर तो ये 10 और 20 डे वहाँ होल्ड कर रहा है डिक्लाइन पर तो बाय करें और एक डे लो का स्टॉप लॉस लगा दें। लेकिन अगर ये 10 और 20 डेमा ब्रीच कर रहा है तो एक बार के लिए वापस पचास तीन सौ पे भी जा सकते हैं हम, तो इन दैट केस आप सेल करें। तो स्क्रीन देखकर ट्रेड लें यहाँ पर, आ, उसी हिसाब से दोनों साइड ट्रेड लेने की वो अपनी कैपेबिलिटी रखें और इंट्यूशन रखें कि दोनों साइड की ट्रेड्स मुझे bank nifty में लेनी है बेसिकली।
ओके, ये है nifty Nifty Bank.